बड़ी खबर पश्चिम बंगाल से, Birbhum में TMC के दो गुटों में हुई हिंसक झड़प के मामले में पुलिस ने आठ लोगों को गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा एक घर से दो बम और कई गोलियां भी बरामद हुई। इस घटना के बाद से पूरे इलाके में तनाव है, लिहाजा पुलिस ने सुरक्षा भी बढ़ा दी है। असल में यह पूरा विवाद ग्रामीण विकास योजना में भ्रष्टाचार के आरोप से जुड़ा है, जिसकी जांच के लिए प्रशासन की टीम पहुंची, लेकिन इसी दौरान TMC के दो गुट आमने सामने आ गए और उनके बीच बहस होने लगी, जो थोड़ी ही देर में हिंसा में बदल गई और फिर बमबाजी शुरू हो गई, जिसमें कई लोग बुरी तरह घायल भी हो गए, जबकि कुछ लोग बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े। आशिका सिंह हमारे साथ जुड़ रही हैं। आशिका, अब क्या हुआ इसमें?
जी किशोर, घटना Birbhum के दुबराजपुर की है, जो आज रणक्षेत्र में तब्दील हो गया। पुलिस का कहना है कि वहां पर दो गुटों में संघर्ष हुई, जहां कई बार वहां पर बम भी चले, गोलियां भी चली, जिसमें छह लोग घायल हुए हैं। इलाज उनका अस्पताल में चल रहा है। साथ ही साथ पुलिस ने आठ लोगों को इस मामले में डिटेन किया है, जिनसे पूछताछ चल रही है। और जानकारी जो मिल रही है, दोनों गुट TMC के ही थे, जिनमें वर्चस्व को लेकर के इलाके में और साथ ही साथ सौ दिन के काम को लेकर के झड़प हो गई।
हालांकि बंगाल पुलिस ने फौरन मोर्चा संभाला और हिंसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी और TMC के दो गुटों में हुई हिंसक झड़प के मामले में आठ लोगों को गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा एक घर से दो बम और कई गोलियां भी बरामद हुई। यही नहीं, इस घटना के बाद से पूरे इलाके में तनाव है, लिहाजा पुलिस ने सुरक्षा भी बढ़ा दी। असल में यह पूरा विवाद Birbhum में ग्रामीण विकास योजना में भ्रष्टाचार के आरोप से जुड़ा है, जिसकी जांच के लिए प्रशासन की टीम पहुंची, लेकिन इसी दौरान TMC के दो गुट आमने सामने आ गए और उनके बीच बहस होने लगी, जो थोड़ी ही देर में हिंसा में बदल गई और फिर बमबाजी शुरू हो गई, जिसमें कई लोग बुरी तरह घायल भी हो गए, जबकि कुछ लोग बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े। और खबर यह है कि जिन दो गुटों में झगड़ा हुआ, उन दोनों का ही ताल्लुक ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस से है। झगड़े की वजह सरकार की एक योजना में भ्रष्टाचार को बताया जा रहा है। घटना बंगाल के Birbhum जिले में हुई है, जहां अचानक भड़की हिंसा के हैरान करने वाले वीडियो सामने आए। एक दीवार की तरफ खड़े कुछ लोगों की ओर किसी ने बम फेंक दिया। बम का धमाका इतना जोरदार था कि कुछ देर तक तो सब कुछ धुएं में खोसा गया। धुआं कुछ छटने लगा तो एक और बम धमाके की आवाज सुनाई दी। कुछ दूर से बनाए गए एक वीडियो में कुछ लोग बंदूक से गोली चलाते भी साफ दिखे। थोड़ी ही देर में पूरा इलाका जंग का मैदान बन गया। लोग हाथों में डंडे लेकर तैनात दिखे। सरकार की ग्रामीण विकास योजना के तहत लोगों को सौ दिन का रोजगार दिया जाता है, जिसमें भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे थे। ये जंग तब हुई जब उन आरोपों की जांच करने के लिए प्रशासन की टीम पहुंची थी। दोनों तरफ से हुई इस हिंसा में कई लोग जख्मी हो गए। बुरी तरह से जख्मी हुए कुछ लोग तो जमीन पर बेहोशी की हालत में गिरे भी दिखे। सौभाग्य की बात है कि Birbhum जिले में प्रशासन ने सोशल ऑडिट कराने के लिए एक टीम भेजी थी, जहां TMC के एक गुट ने लोगों एक गुट के लोगों ने अपने मोहल्ले में पहले सर्वे करने का दबाव डाला तो दूसरे गुट के लोगों को बुरा लगा। फिर दोनों गुटों के लोग लाठियां लेकर एक दूसरे पर टूट पड़े और लाठी से शुरू हुई लड़ाई में गोली बम भी चलने लगे, जिसके बाद सरकारी टीम वहां से जान बचाकर भागी और बताया गया कि उसी की सूचना पर पुलिस ने गांव में मोर्चा संभाला, जिसने अब तक आधा दर्जन से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार कर लिया है।